हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट कैसे कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक पेज को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक पेज को लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने अपने फेसबुक पेज को लॉगिन कर लिया। लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का होम पेज ओपन हो जाएगा। अब सिंपली दोस्तों पेज को डिलीट करने के लिए यहाँ पर आप ऊपर कोने में देख सकते हैं आपको ट्रिपल लाइन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तो सिंपली आपको इसी ट्रिपल लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ट्रिपल लाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के ऑप्शन हो जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं आपको सर्च बॉक्स के जस्ट साइड में सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको इसी सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। अब सिंपली दोस्तों फेसबुक पेज को डिलीट करने के लिए यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपको एक्सेस एंड कंट्रोल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। एक्सेस एंड कंट्रोल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं डीएक्टिवेशन एंड डिलीटेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार के दो ऑप्शन हो जाएंगे। फर्स्ट ऑप्शन है डीएक्टिवेट पेज और सेकंड ऑप्शन है डिलीट पेज। अगर दोस्तों आप अपने फेसबुक पेज को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सेकंड नंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा और दोस्तों अब यहाँ पर आपको एक रीजन सेलेक्ट करना है कि आखिर आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट क्यों करना चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक रीजन कोई सा भी सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो आपको भी एक रीजन कोई सा भी सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने फर्स्ट रीजन सेलेक्ट कर लिया है, I spend too much time on Facebook, ठीक है। इस ऑप्शन पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। अगर दोस्तों आपने जो भी फेसबुक पेज पर पोस्ट किया है उस पोस्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं, किसी भी वीडियो को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो आप डिलीट करने से पहले यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब सिंपली दोस्तों यहाँ पर आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड डालना है, तभी आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड डाल दिया है। फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको इस डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों डिलीट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपका फेसबुक पेज हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आप अपने फेसबुक पेज को वापस लाना चाहते हो तो आपको 30 दिन के अंदर फिर से लॉगिन कर लेना है, तो आपका फेसबुक पेज वापस आ जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आपको फेसबुक पेज को डिलीट करना आ गया होगा। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।